हेलो दोस्तों, नमस्कार। मैं डॉक्टर Manish Sir अपने चैनल में आपका स्वागत करता हूं। दोस्तों आइए आज हम लोग समझते हैं प्रकाश का विवर्तन होता क्या है। तो ध्यान से समझिएगा। प्रकाश का विवर्तन, Diffraction of Light इसे कहा जाता है। यह प्रकाश तरंग के रूप में चलता है, यह प्रूफ करता है। प्रकाश का विवर्तन जो है तरंग गति का एक लक्षण है। प्रकाश तरंग के रूप में चलता है, इसको आप प्रूफ कैसे करेंगे? तो प्रकाश की विवर्तन की घटना जो है यह प्रूफ करती है कि प्रकाश तरंग गति के रूप में चलता है, प्रकाश तरंग के रूप में चलता है। अब प्रकाश का विवर्तन होता क्या है, इसको हम लोग समझें ध्यान से। तो यदि, ठीक है, यदि प्रकाश स्रोत अथवा पर्दे के बीच में, ठीक है, जैसे यहाँ पे कोई प्रकाश स्रोत हो, कोई बल्ब हो, ठीक है, जहाँ से लाइट निकल रही हो, ठीक है, लाइट जो है सभी दिशाओं में जाएंगी। प्रकाश जब जलेगा तो उसकी प्रकाश किरणें जो हैं सभी दिशाओं में गति करेंगी, ठीक। तो यदि किसी प्रकाश स्रोत तथा पर्दे के बीच, यह प्रकाश स्रोत है और यहाँ एक हम पर्दा रख दे रहे हैं, प्रकाश स्रोत और पर्दा, ठीक। तो यदि किसी प्रकाश स्रोत तथा पर्दे के बीच कोई अपारदर्शी अवरोध, इन दोनों के बीच में क्या हो, कोई अपारदर्शी अवरोध लगा दे रहे हैं, एक गत्ता लगा दे रहे हैं, ठीक है, यहाँ पे हमने गत्ता खड़ा कर दिया। यह गत्ता क्या है, अपारदर्शी है, इस, इसके आर पार दिखाई नहीं देता है, ठीक। तो जब इस पर्दे और इस प्रकाश स्रोत के बीच में हम एक अपारदर्शी पर्दा लगा देंगे, गत्ता लगा देंगे, तो इससे क्या होगा, यह प्रकाश जो है नहीं जा पाएगा, प्रकाश जो है इधर पर्दे की तरफ नहीं जा पाएगा, जिससे इस पर छाया बनेगी। इस गत्ते का इस पर्दे पर क्या बनेगा, शैडो बनेगा, छाया बनेगा। यहाँ तक क्या हो जाएगा, अंधेरा हो जाएगा, ठीक है, यहाँ तक जो है छाया बनने लगेगी, ठीक। पर्दा बड़ा होगा, अगर पर्दा बड़ा है तो इधर तो छाया नहीं बनेगी, इधर तो लाइट आएगा, ठीक है, इधर लाइट आएगा, लेकिन यह जो इतना बड़ा आप देख रहे हैं गत्ता, इसके ठीक पीछे जो है आपको शैडो मिलेगा, छाया मिलेगा, ठीक। तो यदि किसी प्रकाश स्रोत, यह हमारा एक प्रकाश स्रोत है जहाँ से लाइट निकल रही है, यदि प्रकाश, यदि किसी प्रकाश स्रोत और पर्दा, यह क्या है, एक पर्दा है, ठीक है, पर्दे के बीच में कोई अपारदर्शी, ठीक है, यह क्या है, अपारदर्शी अवरोध है, ठीक है, रख दिया जाए, या फिर छिद्र रख दिया जाए, इसके बीच में एक पतला सा छिद्र कर दिया जाए, यह जो अवरोध है इसके बीच में एक बहुत पतला सा छिद्र कर दिया जाए, ठीक है। तो अगर अपारदर्शी अवरोध होगा तो पूरा शैडो बनेगा, थोड़ा भी प्रकाश जो है पहुंच नहीं पाएगा। लेकिन अगर गत्ते में छेद होगा, छिद्र होगा, तो प्रकाश जो है पहुंचेगा, थोड़ा प्रकाश पहुंचेगा, इस छिद्र के रास्ते प्रकाश पहुंचेगा, पर्दे पर टकराएगा, वहां पे उजाला होगा, ठीक। तो यदि किसी प्रकाशिक स्रोत तथा पर्दे के बीच कोई अपारदर्शी अवरोध या फिर छिद्र रख दिया जाए, ठीक है, अपारदर्शी अवरोध या छिद्र रख दिया जाए, तो पर्दे पर अवरोध की स्पष्ट छाया, पर्दे पर क्या बनेगी, इस अवरोध की स्पष्ट छाया अथवा छिद्र के कारण प्रदीप्त क्षेत्र प्राप्त होगा। इस छिद्र के कारण क्या होगा, यहाँ पे चमक प्राप्त होगा। छिद्र के कारण क्या प्राप्त होगा, चमक प्राप्त होगा। छिद्र नहीं रहेगा तो शैडो प्राप्त होगा, अंधेरा प्राप्त होगा उतना दूर, ठीक है। तो यदि किसी प्रकाश स्रोत तथा पर्दा के बीच में कोई अपारदर्शी अवरोध रख दिया जाए या फिर छिद्र कर दिया जाए, एक पतला इसमें छिद्र कर दिया जाए, तो पर्दे पर अवरोध का स्पष्ट छाया बनेगा अथवा छिद्र के कारण छोटा सा हिस्सा जो है प्रदीप्त होगा, ठीक है। छिद्र के कारण प्रदीप्त क्षेत्र प्राप्त होगा, चमक प्राप्त होगा। इससे हमें प्राप्त होता है, इससे हमें जानकारी मिलती है कि प्रकाश जो है सीधी रेखा में चलता है। प्रकाश क्या है, सीधी रेखा में चलता है। इसीलिए छिद्र से होकर प्रकाश सीधा जो है जाके पर्दे पर टकराया है और वहाँ पे चमक पैदा हुई है। इससे हमें जानकारी मिली कि प्रकाश सीधी रेखा में चलता है और जब हम छिद्र नहीं किए थे तो इस गत्ते का सीधा शैडो बन रहा था, छाया बन रहा था। यह भी शो कर रहा है कि प्रकाश सीधी रेखा में चलता है, ठीक है। लेकिन यदि अवरोध अथवा छिद्र का आकार जो है बहुत छोटा हो, इस छिद्र अवरोध का आकार, इस छिद्र का आकार क्या हो, बहुत छोटा हो, प्रकाश के तरंग दैर्घ्य के कोटि का हो, प्रकाश का जो वेवलेंथ होता है, प्रकाश का जो तरंग दैर्घ्य होता है, उस कोटि का छिद्र हो, तब क्या होगा?
ठीक है, यदि अवरोध अथवा छिद्र का आकार बहुत छोटा हो, कितना छोटा हो, प्रकाश के तरंगदैर्घ्य के कोटि का हो, तो अवरोध अथवा छिद्र के किनारों पर, ठीक है, यह जो अवरोध है, छिद्र है, इस अवरोध अथवा छिद्र के किनारों पर प्रकाश जो है आंशिक रूप से मुड़ जाता है, बेंड हो जाता है। जो प्रकाश सीधी रेखा में चल रहा था अब वह मुड़ जाएगा। कब ऐसा होगा? जब प्रकाश के तरंग दैर्घ्य की कोटि का छिद्र होगा तब ऐसा होगा। तो यदि अवरोध अथवा छिद्र का आकार बहुत छोटा हो, कितना छोटा हो, प्रकाश की तरंग दैर्घ्य की कोटि का हो, तो अवरोध अथवा छिद्र के किनारों पर प्रकाश ऋजुरेखी पथ से विचलित हो जाएगा। सीधी रेखा में चलने से विचलित हो जाएगा, सीधी रेखा में नहीं चल पाएगा। अर्थात किनारों पर प्रकाश आंशिक रूप से मुड़ जाता है। किनारों पर प्रकाश क्या होगा? आंशिक रूप से मुड़ जाता है। ठीक है, प्रकाश ज्यामितीय छाया में भी पहुंच जाता है। जहां पर अंधकार रहना चाहिए वहां पर भी प्रकाश पहुंच जाता है। जैसे यहां पे प्रकाश के तरंगदैर्घ्य की कोटि का अगर आप छिद्र करते हैं तो प्रकाश को तो सीधा चलना चाहिए, तो यहीं पर चमक होना चाहिए, लेकिन इसके अगल बगल भी थोड़ा चमक पैदा हो जाता है। इसका मतलब प्रकाश जो है मुड़ गया है। प्रकाश क्या हो गया है? मुड़ गया है। ठीक है, छिद्र के किनारों पर प्रकाश ऋजुरेखी पथ से, सीधी रेखा से विचलित हो गया है, अर्थात किनारों पर प्रकाश आंशिक रूप से मुड़ जाता है। इस तरह से प्रकाश ज्यामिति छाया में भी पहुंच जाता है। प्रकाश ज्यामितीय छाया में भी पहुंच जाता है, अर्थात जहां पूर्णतया अंधकार रहना चाहिए वहां पर भी पहुंच जाता है। डिफिनीशन क्या देंगे प्रकाश का विवर्तन का? ध्यान दें, डिफिनीशन प्रकाश का विवर्तन, अवरोध, ठीक है, अवरोध अथवा छिद्र के तीक्ष्ण किनारों पर, अवरोध अथवा छिद्र के तीक्ष्ण किनारों पर प्रकाश के आंशिक रूप से मुड़ने को विवर्तन कहते हैं। अवरोध अथवा छिद्र के तीक्ष्ण किनारों पर प्रकाश के आंशिक रूप से मुड़ने को विवर्तन कहते हैं। लेकिन शर्त क्या है, कंडीशन क्या है? शर्त यह है कि अवरोध अथवा छिद्र का आकार प्रकाश की तरंग दैर्घ्य की कोटि का होना चाहिए।
अवरोध अथवा छिद्र का आकार जो है प्रकाश के तरंग दैर्घ्य की कोटि का होना चाहिए, तभी अवरोध अथवा छिद्र के तीक्ष्ण किनारों पर प्रकाश का आंशिक रूप से मुड़ेगा। कब मुड़ेगा? जब अवरोध अथवा छिद्र का आकार प्रकाश के तरंग दैर्घ्य की कोटि का होगा। ठीक है, तो प्रकाश का विवर्तन की परिभाषा आप क्या लिखेंगे? अवरोध अथवा छिद्र के तीक्ष्ण किनारों पर प्रकाश के आंशिक रूप से मुड़ने को विवर्तन कहते हैं। कंडीशन क्या है? अवरोध अथवा छिद्र का आकार प्रकाश की तरंग दैर्घ्य की कोटि का होना चाहिए। ठीक है, समझे ध्यान से। अब फिगर में आप देखें समतल तरंगाग्र, यहां देखें यह आपका है समतल तरंगाग्र। ठीक है, तरंगों का एक छोटे छिद्र द्वारा विवर्तन, तरंगों का एक छोटे छिद्र के द्वारा, देखें यहां ध्यान, ध्यान से, यह एक छोटा छिद्र है, तरंगों का एक छोटे छिद्र के द्वारा विवर्तन इस फिगर में दिखाया गया है। ठीक है, यहां आप देखें एक समतल तरंगाग्र है, यह, यह क्या है? समतल तरंगाग्र है। ठीक है, यह एक गत्ता है, गत्ते पर एक छोटा सा छिद्र बना हुआ है। समतल तरंगाग्र एक गत्ते के बने छोटे छिद्र की ओर बढ़ रहा है। ये देखें, यह समतल तरंगाग्र जो है ऐसे आ रहा है, ऐसे आ रहा है। यह गत्ते पर बने एक छोटे छिद्र से टकरा रहा है। समतल तरंगाग्र एक गत्ते में बने छोटे छिद्र की ओर बढ़ रहा है। तरंगाग्र का अधिकांश भाग जो है गत्ते से परावर्तित होकर लौट जाता है। ठीक है ना, गत्ते को पार करके नहीं ना आगे बढ़ पाएगा। अधिकांश भाग जो समतल तरंगाग्र का होगा गत्ते से टकराकर लौट जाता है। लेकिन जहां पर सूक्ष्म छिद्र होगा वहां पर क्या होगा? तरंगाग्र का अधिकांश भाग गत्ते से परावर्तित होकर लौट जाता है, लेकिन बीच का छोटा सा भाग छिद्र में, ठीक है, बीच के छोटे से भाग अर्थात छिद्र में से होकर प्रकाश गुजर जाता है, होकर प्रकाश आगे बढ़ जाता है। जैसे ही तरंगाग्र का मध्य भाग छिद्र पर पहुंचता है, ठीक है, यह तरंगाग्र का जो बिचला भाग है यह छिद्र तक पहुंचता है, ठीक है, जैसे ही समतल तरंगाग्र का मध्य भाग छिद्र तक पहुंचता है, तुरंत हाइगेंस का सिद्धांत यहाँ पे काम करने लगता है। तुरंत यहाँ पे हाइगेंस का सिद्धांत काम करने लगता है, अर्थात छिद्र जो है एक नए तरंग स्रोत का कार्य करने लगता है। यह छिद्र क्या करने लगता है? एक नए तरंग स्रोत का कार्य करने लगता है। अब छिद्र से गोली तरंगाग्र निकलने लगती है, छिद्र से गोलीय तरंगाग्र निकलने लगती है, जो उसी चाल से आगे बढ़ती हैं जिस चाल से समतल तरंगाग्र छिद्र से टकराया था। हाइगेंस के सिद्धांत के अनुसार छिद्र से नए तरंग स्रोत का कार्य करने लगता है, छिद्र से जो है एक नया तरंग स्रोत का कार्य करने लगेगा। छिद्र से गोली तरंगाग्र निकलता है जो उसी चाल से आगे बढ़ता है जिस चाल से समतल तरंगाग्र छिद्र पर आया था। ठीक है, इस तरह से आपने देखा कि समांग माध्यम में तरंगाग्र सदैव तरंग के संचरण की दिशा के लंबवत होता है। समांग माध्यम में तरंगाग्र जो होता है वह तरंग के संचरण की दिशा के लंबवत होता है। देखें, यह तरंग जा रही है और यह तरंगाग्र है, यह तरंग है, एक दूसरे से क्या है, लंबवत है, 90 डिग्री पर है। ठीक है, समांग माध्यम में तरंगाग्र सदैव तरंग के संचरण के लंबवत होता है। ठीक है, छिद्र से गुजरने पर तरंगें केवल सीधी ही नहीं निकलती बल्कि मुड़ भी जाती हैं। छिद्र से निकलने पर तरंगें सीधी ही नहीं जाती बल्कि मुड़ भी जाती हैं। देखें, यह तरंगें सीधी तो जा रही हैं लेकिन मुड़ भी जा रही हैं, इधर इधर मुड़ जा रही हैं। इसी को विवर्तन कहा जाता है, इसी घटना को डिफ्रैक्शन कहते हैं, जो प्रकाश का तरंग गति को बताता है कि प्रकाश एक वेव का गुण दिखाता है, एक तरंग का गुण दिखाता है, जिसे हम प्रकाश के विवर्तन के रूप में प्रूव कर सकते हैं। ठीक है, तो इस तरह से आपने देखा प्रकाश का विवर्तन होता क्या है। अवरोध अथवा छिद्र के तीक्ष्ण किनारों पर प्रकाश के आंशिक रूप से मुड़ने को विवर्तन करते हैं, विवर्तन कहते हैं। बल्कि शर्त यह है कि अवरोध अथवा छिद्र का आकार प्रकाश की तरंग दैर्घ्य की कोटि का होना चाहिए। प्रकाश का विवर्तन तरंग गति का एक लक्षण है। ठीक है स्टूडेंट्स, तो यह था प्रकाश का विवर्तन। Thank you.